हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल XM CrackPoiNT में। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा एक न्यूज़ है, NTPC का तरफ से दोस्तों वैकेंसी आया है Diploma Engineer के लिए। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो कि NTPC LTD की तरफ से वैकेंसी आया है। यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं, सारा चीज़ सारा डिटेल्स इस वीडियो में बात करेंगे। क्या क्राइटेरिया है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, फ्रेशर्स लोग अप्लाई कर सकते हैं, सैलरी क्या होगा, स्टाइपेंड क्या होगा, सारा चीज़ को लेकर के आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि NTPC बहुत ही एक रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन है, तो NTPC का इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि application are invited from energetic young diploma engineer. तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये डिप्लोमा वालों के लिए है, with brilliant academic record to join the to join this organisation. तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये खास करके आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं झारखंड में प्रोजेक्ट है, झारखंड में, झारखंड में है, उड़ीसा में है और छत्तीसगढ़ में है। झारखंड में तीन प्रोजेक्ट है, उड़ीसा में एक एंड छत्तीसगढ़ में एक, टोटल पांच प्रोजेक्ट के लिए दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी दिया हुआ है। सारा डिटेल्स हम लोग बात करेंगे, वीडियो का आखिरी तक देखते रहिए, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों पहले ही एक चीज़ डाउट, एक डाउट मैं क्लियर कर देता हूँ कि diploma training mining, mechanical, electrical and mine survey. Mining के लिए चालीस सीट, मैकेनिकल के लिए बारह, इलेक्ट्रिकल के लिए दस, माइन सर्वे के लिए आठ। तो दोस्तों टोटल लगभग लगभग सेवेंटी टू वैकेंसी आया है और ये चार ट्रेड के ये चार ट्रेड वालों अप्लाई कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्लियर करके लिखा लिखा गया है कि ट्रेनिंग जो है आपका पहले दो साल का लिए ट्रेनिंग होगा, जैसे कि NTPC में होता है। उसके बाद आफ्टर सक्सेसफुल ट्रेनिंग आपको जो है permanent W seven category, W seven grade में आपको प्लेस किया जाएगा आफ्टर सक्सेसफुल ट्रेनिंग। तो दोस्तों जब आपका ट्रेनिंग होगा उस टाइम चौबीस हज़ार रुपया पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिलेगा, आपका सैलरी जो होगा चौबीस हज़ार रुपया पर मंथ। और जब आपका कंफर्मेशन हो जाएगा उस टाइम NTPC का जितना जैसे पे रिव्यू पे स्केल है उसका हिसाब से आपका सैलरी हो जाएगा। दोस्तों एज लिमिट के लिए अगर हम लोग बात करेंगे, अपर एज लिमिट यहाँ पर ट्वेंटी फाइव ईयर्स रखा गया है। और जैसे कि आप लोगों को पता है S C S T O B C के लिए तीन साल, एस सी एस टी के लिए पाँच साल, फिजिकली हैंडीकैप्ड हैंडीकैप्ड कैंडिडेट के लिए दस साल as per government of India का रूल्स है, वैसा ही यहाँ पर भी लागू है। लेकिन जनरल वालों के लिए पच्चीस साल आज अपर एज लिमिट यहाँ पर रखा गया है। तो दोस्तों और एक चीज़ यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ कि डिसिप्लिन देख सकते हैं, mining, electrical, mechanical and mine survey, ये चार, चार ट्रेड वालों अप्लाई कर सकता है। दोस्तों माइनिंग के लिए यहाँ पर क्या होना चाहिए, देखिए full time regular diploma mining या तो फिर mining and mine surveying engineering with minimum seventy percent marks. तो दोस्तों माइनिंग वाला भी अप्लाई कर सकता है, माइन सर्वे वाला भी अप्लाई कर सकता है। इलेक्ट्रिकल के लिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिकल वाला भी अप्लाई कर सकता है and electrical and electronics engineering वाला भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन आपका मिनिमम मार्क्स सेवेंटी परसेंट होना चाहिए।
मैकेनिकल के लिए मैकेनिकल वाला अप्लाई कर सकता है, प्रोडक्शन वाला भी अप्लाई कर सकता है। माइन सर्वे के लिए अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, माइन सर्वे के लिए माइन सर्वे वाला तो अप्लाई कर ही सकता है, माइनिंग वाला भी अप्लाई कर सकता है। Along with mining and mine surveying with minimum 70% marks, mining and mine surveying वाला भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन क्राइटेरिया आपका मिनिमम 70% मार्क्स होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस का थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा। इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, इसमें आपको ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा, स्टेज वन एंड स्टेज टू, दो स्टेज में ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा। आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि online aptitude test total one twenty multiple choice question रहेगा, उसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग रहेगा और उसका साथ इंग्लिश भी रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं English, quantitative aptitude and reasoning. और दोस्तों यहाँ पर दो, दो घंटे के लिए 120 मिनट के लिए आपका टेस्ट लिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग है 0.25 मार्क्स, मतलब चार क्वेश्चन का आंसर अगर आप गलत करते हो तो एक नंबर आपका डिडक्ट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 40% मार्क्स रखा गया है जनरल वालों के लिए एंड ईडब्ल्यूएस के लिए। ईडब्ल्यूएस मतलब हो गया economically weaker section. 30% marks रखा गया है एस सी एस टी वालों के लिए, S C S T O B, O B C and P W B D candidate. Minimum qualifying marks, इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप 30% अगर आपका आ जाता है तो आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, इसका मतलब ये नहीं होता है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स मतलब अगर 30% से नीचे होता है आपका मार्क्स तो आपका कोई चांस नहीं है, लेकिन 30% से ऊपर अगर है तो आपका एक चांस बनता है। डिपेंड करेगा क्वेश्चन कैसा आता है और टोटल मार्क्स कितना आ रहा है सबका, उसका ऊपर डिपेंड करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि the candidate will be shortlisted at the rate of one is to ten, मतलब दोस्तों एक ऑनलाइन सेकेंड स्टेज टेस्ट के लिए 10 आदमी को सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं सेकेंड स्टेज ऑनलाइन टेस्ट जो कि होगा टेक्निकल के ऊपर। There will be no weightage to online aptitude test in the final selection. तो दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट जो होगा आपका, आपको ओनली क्वालिफाई करना पड़ेगा, फाइनल सिलेक्शन के लिए इसका कोई भी वेटेज नहीं रहेगा, लास्ट लाइन में क्लियर कर दिया है। दोस्तों सेकंड स्टेज ऑनलाइन टेस्ट में आप देख सकते हैं ये ओनली टेक्निकल के ऊपर होगा, 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा, सेम टू सेम आपको zero point two five, two five पर जीरो पॉइंट टू फाइव आपको हर क्वेश्चन अगर गलत आंसर करते हो तो zero point two five marks आपका डिडक्ट हो जाएगा, मतलब चार क्वेश्चन का गलत करे हुए तो एक मार्क्स आपका डिडक्ट हो जाएगा और दो घंटे के लिए होगा ये भी टेस्ट। और दोस्तों इसमें अगर आप क्वालिफाई करते हो तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं मेडिकल होगा, लेकिन आ, कोई भी स्किल टेस्ट या तो फिर पर्सनल इंटरव्यू नहीं होगा। टेस्ट सेंटर के लिए अगर हम लोग बात करेंगे, टेस्ट सेंटर आप देख सकते हैं कि टेस्ट सेंटर जैसे NTPC का रूल्स है वैसा ही होगा। और प्रोजेक्टेड वैकेंसीज के लिए अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, माइनिंग के लिए जैसे मैंने आपको बताया सारा वैकेंसी, सारा जो मैं चार पांच प्रोजेक्ट का नाम लिया, सब में अलग अलग वैकेंसी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब यहाँ पर दिया गया है, मैकेनिकल, माइनिंग, इलेक्ट्रिकल के लिए आप एक बार बढ़िया से देख लीजिएगा।
सारा टेबल में दिया गया है, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से डाउनलोड करके आप एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर एक बॉन्ड आपका रहेगा कि आपका आफ्टर टू इयर्स ट्रेनिंग की आपको तीन साल मिनिमम मिनिमम तीन साल आपको रहना पड़ेगा NTPC में। जैसे आप लोगों को सभी को पता है कि NTPC में किसी का अगर जॉब लगता है तो कोई छोड़ता नहीं है, फिर भी ये एक सेफ्टी के लिए वो लोग बॉन्ड करेगा, ठीक है, एक बॉन्ड भी रहेगा। तो दोस्तों how to apply के लिए अगर हम लोग बात करेंगे, जो लोग ऑलरेडी अप्लाई कर चुका है NTPC के लिए प्रीवियसली प्रीवियस ईयर या तो फिर पहले, तो लोगों को पता है, फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि NTPC का ऑफिशियल वेबसाइट से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, जो कि तेईस तारीख रात बारह बजे से चालू हो गया है, ठीक है, और ये चलेगा बारह दिसंबर तक, काफ़ी लंबा समय है। लेकिन आपको अगर अप्लाई करना है तो आप लास्ट डेट के लिए बिल्कुल भी वेट मत करो, आप तुरंत अप्लाई कर दो, ठीक है। तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का तरफ से जनरल वालों के लिए तीन सौ रुपये लगेगा जो कि आपका फ़ीस है, और बाकी एस सी एस टी वालों के लिए कोई भी पैसा नहीं लगेगा, फ्री है। तो आपको पैसा पे करना पड़ेगा, अकाउंट नंबर दिया गया है, सारा चीज़ जैसे ही आप वहाँ पर NTPC का ऑफिशियल वेबसाइट में जा करके देखोगे सारा चीज़ आपको क्लियर हो जाएगा, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, ठीक है। मैं फालतू स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता के ये वीडियो लंबा करना नहीं चाहता हूँ। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स के लिए अगर हम लोग बात करेंगे, तेईस तारीख से ऑनलाइन एप्लीकेशन चालू हो जाएगा, मतलब ऑलरेडी चालू हो गया है। लास्ट डेट बारह दिसंबर है। Downloading admit card, first stage online aptitude test, ये फर्स्ट लास्ट वीक में आ जाएगा दिसंबर का, चेंज हो सकता है, ये टेंटेटिव डेट है। First stage online aptitude test दोस्तों आप देख सकते हैं, टेस्ट कंडक्ट होगा जनवरी का फर्स्ट वीक में, और एडमिट कार्ड सेकंड स्टेज के लिए आपको मिल जाएगा जनवरी का लास्ट वीक में, और सेकंड स्टेज ऑनलाइन टेस्ट आपका होगा फरवरी का लास्ट फर्स्ट वीक में। तो दोस्तों सारा डेट यहाँ पर दिया गया है, आपको फिलहाल देखना है तेईस तारीख से लेकर के बारह तारीख के अंदर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। आप एक बार जरूर, आप एक बार सारा, आ, सारा यहाँ पर मैं आ, इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके दोस्तों आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। आपका तरफ से सारा डाउट क्लियर होना चाहिए। फिर भी आपको अगर कोई डाउट रहता है दोस्तों तो NTPC का ऑफिशियल वेबसाइट में जा करके F A Q frequent asked question वाला जो टैब है वहाँ पर जा करके देख सकते हैं, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। दोस्तों फिलहाल वीडियो इतना था कि फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope video आपको अच्छा लगा है। वीडियो अगर अच्छा लगा है एक लाइक कर दीजिए, कुछ डाउट है तो नीचे भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, या तो फिर NTPC का वेबसाइट में जा करके एफ ए क्यू सेक्शन भी देख सकते हैं। और ऐसा ही exam related job related news सबसे पहले देखने के लिए XM CrackPoiNT चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि उसमें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप अपडेट होते जाओगे। तो thank you friends, thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।